वो सिस्टीन में जंकर रायता फैनने लगा है जहां एक तराफ शिप ठाकरी और अर्चना गोतम के बीच की लड़ाई का नतीजा सब के सामने आ चुका है वही टीना दत्ता के पाउ में चोट लगी थी वैसा ही कुछ MC स्ट्रैन और शालिन भेनोट के बीच देखने को मिला ऐसे में शालिन टीना के पाउ देखने लगा कि तबी बीच में MC भी आ गए MC स्टेंड ने शालिन भैनोट को ऐसी सला दी जो सालिन को पसंद नहीं आई ऐसे में MC ने शालिन को गाली दे दी वही सोंबुल शालिन के साइड लेते हुए कहते नजर आए शालिन अपने आपाख हो बैठे हैं MC स्टेंड पर जमकर बरसे ऐसे में सभी घरवाले उनके बीच बचाव करने लगे टीना दत्तर शालिन भैनोट को समझाती है कि उसे स्टेंड पर ऐसे नहीं भड़कना चाहिए था और गालिया नहीं देनी चाहिए थी ऐसे में शालिन कहते हैं कि उसने चालू किया था मैंने पहले नहीं की थी उसने की थी ऐसे में बीच में शोंबूल भी कूद पड़ती है टीना डटा शालिन को कहती है कि आपको इतना ग्रेफ सीव नहीं होना था अचानक से सौंबूल को बीच में बोलता देख टीना उन्हें गुस्से में चुप रहने के लिए कहती है